Hello friends, welcome back to my channel, this is Vasi. चलिए देखते हैं कल मार्केट कहाँ कर सकता है, कौन से Stocks आप ट्रेड कर सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। कल वीकली एक्सपायरी होने वाला है और कुछ न्यूज भी मार्केट के अंदर आ सकते हैं, तो मार्केट थोड़ा वोलेटाइल हो सकता है। स्टिल हम लोग प्लान करते हैं किस तरीके से प्राइस एक्शन में आप लोग ट्रेड कर सकते हो। फर्स्ट थिंग, कल जितने लोग ऑप्शन सेल किए होंगे, देखिए एक पॉइंट ध्यान में रखो, जब मार्केट कंटिन्यूसली सेलिंग के अंदर आता है, राइट, जब शार्प सेलिंग के अंदर मार्केट आता है, बहुत सारे लोग थोड़ा स्मार्ट रहते हैं और सी ओनली शॉर्ट करते हैं, पी हेज नहीं करते, क्योंकि मार्केट डायरेक्शन में चलता है। जब मार्केट सेलिंग तेजी से आता है तब पी सी का प्रीमियम बढ़ चुके होते हैं, तो सी में भी उन लोग अगर शॉर्ट करेंगे तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट मिल सकता है। तो इसके कारण क्या होता है, 34,500 हो गया, ये सारे लेवल 34,000, ये सारे लेवल का कॉल एग्रेसिवली शॉर्ट हुए होंगे। तो जब मार्केट रिवर्सल का प्लान करता है, राइट, तो ये बहुत तेजी से सूटअप होता है। दैट टू कि एक्सपायरी दिन पे एक अच्छा खासा अपोजिट साइड में रैली पॉसिबल हो सकता है। कल हम लोग डिस्कशन किए थे, आज हम लोग थोड़ा सा वेट एंड वॉच करेंगे। हम लोग वेट करेंगे मार्केट कौन से साइड पे क्लोज हो रहा है, इस साइड पे क्लोज हो रहा है या 32,500 के आसपास क्लोज हो रहा है, फिर हम लोग उसी डायरेक्शन में प्लान करेंगे एक्सपायरी डे पे ट्रेड करने के लिए। अगर हम लोग निफ-, बैंक निफ्टी का बात करेंगे, पहले 15 मिनट कैंडल में एक इनसाइड कैंडल बनाया, उसके बाद 12 ओ क्लॉक के बाद ब्रेकआउट दिया, एक अच्छा मोमेंटम इसके अंदर आया। अभी अगर हम लोग करंट लेवल पे प्लान करेंगे तो कल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है मार्केट ओपन कहाँ पे होगा, क्या ये फ्लैट खुलने वाला है या फिर बहुत बड़ा गैप अप और गैप डाउन। अगर ये गैप डाउन खुल गया तो एक पॉइंट ध्यान में रखो, फर्स्ट हम लोग गैप डाउन के ऊपर डिस्कशन करते हैं, फिर गैप अप के ऊपर डिस्कशन करेंगे। अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुल गया, राइट, फिर ये 33,000, क्योंकि ऑप्शन बायर तभी पैसा कमा सकते हैं जहां पे ऑप्शन सेलर पैनिक क्रिएट करेंगे। मार्केट जिस तरीके से सूटअप हुआ है तो 33,000 के नीचे नो डाउट पीई भी वाई बिल्ट हुआ होगा, तो that means जब भी मार्केट इसके नीचे आना स्टार्ट करेगा तो एग्रेसिव सेलिंग आ सकता है। तो 33,600 के नीचे अगर गैप डाउन खुला तभी हम लोग एग्रेसिव सेलिंग का प्लान करेंगे, अदरवाइज होल्ड करेंगे। अगर आप डेली चार्ट में प्राइस पैटर्न देखोगे बैंक निफ्टी निफ्टी का, तो एक साथ सेलिंग के बाद दो दिन पुल बैक देते हैं, उसके बाद डायरेक्टली गैप डाउन खुलने के बाद ये कंटिन्यू आता है। इस तरीके का प्राइस पैटर्न बन रहा है। दैट मीन्स कल गैप डाउन खुलना नहीं चाहिए एक्सपायरी के दिन। अगर मार्केट कल फ्लैट खुलता है तो वेल एंड गुड, हम लोग को एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है। अगर मार्केट फ्लैट खुलता है that means thirty two thou-, thirty three thousand eight hundred से लेकर 900 के बीच में अगर कहीं पे ओपन होता है मार्केट, हम लोग को पहला कैंडल वेट करना है। अगर यहाँ पे एक ग्रीन कलर का कैंडल बन गया दैट मीन्स 34,000 के ऊपर बन गया, फिर हम लोग वेट करेंगे 2 3 4 कैंडल अगर यहाँ पे पॉज हो जाता है, जिस तरीके से यहाँ पे पॉज हुआ है, उसके बाद 12 ओ क्लॉक के बाद अगर ये ब्रेकआउट देता है, फिर ये क्लोजिंग प्राइस पे भी एक रेजिस्टेंस, बहुत ज़्यादा टाइम रेजिस्टेंस नहीं लेगा और ये सूटअप कर जाएगा, एक अच्छा मोमेंटम अपसाइड मोमेंटम कर जाएगा अगर पहला 15 मिनट का कैंडल अगर फ्लैट खुल गया। क्योंकि अभी जितने में, जैसे मैं बोल रहा था मार्केट सेलिंग के लिए आ रहा था, तो बहुत सारे लोग यहाँ पे सी या फिर राउंड लेवल के आसपास सी शॉर्ट करके रखे होंगे, उन लोग स्क्वायर अप नहीं करने वाले हैं। ये बहुत ऑप्शन सेलर का आदत रहता है, उन लोग एडजस्टमेंट के ऊपर जाएंगे और मार्केट जब ऊपर की तरफ जाएगा तो वो सारे पोजीशन स्क्वायर अप होना, धीरे धीरे एसएल या फिर प्रॉफिट ये सारे लगना स्टार्ट होगा, तो डेफिनेटली मार्केट थोड़ा सूटअप हो सकता है। मार्केट अगर फ्लैट खुला तो एक अच्छा मोमेंटम हम लोग को मिल सकता है। अगर मार्केट 34,200 के ऊपर या फिर 34,000 या फिर thirty four thousand one hundred, two hundred, तो दैट मीन 200 से 300 पॉइंट के ऊपर अगर खुल गया, इमेजिन करते हैं कि नहीं इसी पॉइंट पे अगर खुला, फिर यहाँ से एक मोमेंटम आ सकता है 34,500 तक एक मोमेंटम आ सकता है। फिर 12 ओ क्लॉक के बाद हम लोग एक रिवर्सल इसी लेवल के आसपास रिवर्सल देखना चाहिए, यहाँ से फिर सेलिंग का प्रेशर आ सकता है। तो ये पॉइंट ध्यान में रखो, कल अगर मार्केट फ्लैट खुला तो हम लोग को लिए बाइंग के लिए एक अपॉर्चुनिटी हो सकता है, बहुत बड़ा गैप अप खुला तो हम लोग रिवर्सल प्लान करेंगे, दैट टू 34,500 राउंड लेवल के आसपास। अगर मार्केट गैप डाउन खुला तो हम लोग सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं। कल कुछ रिजल्ट आने वाले हैं तो मेक श्योर कीजिए मार्केट में थोड़ा सा वॉलेटिलिटी रह सकता है, तो स्टॉप लॉस या फिर आपका पोजीशन साइजिंग कम रख के ट्रेड कर सकते हैं। चलिए अभी हम लोग निफ्टी देख लेते हैं। निफ्टी हम लोगों ने कल डिस्कशन किया था, यहाँ पे ब्रेकआउट लेवल हुआ है मार्केट के लिए। मार्केट अगर नीचे आके यहाँ पे कहीं पे ग्रीन कलर कैंडल बनता है तो वहाँ पे हम लोग परचेस कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा रेजिस्टेंस हो सकता है क्योंकि ये गैप क्रिएट किया था मार्केट, लेकिन निफ्टी देखेंगे तो मोर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग था। अगर मार्केट कल इसी जैसे हम लोग डिस्कशन किए थे अगर फ्लैट खुल के होल्ड कर गया तो ये सारे स्विंग भी मार्केट क्रॉस कर सकता है, बस इसको फ्लैट खुलना चाहिए। बहुत बड़ा गैप डाउन या फिर गैप अप, दोनों केस के अंदर थोड़ा सा पुल बैक आ जाएगा सेलिंग के लिए, या फिर सेलिंग के लिए अगर गैप डाउन खुला तो कंटिन्यूएशन में जा सकता है। तो कल अगर मार्केट फ्लैट खुला तभी हम लोग बाइंग के लिए थोड़ा सोचेंगे। बारह, ट्वेल्व ओ क्लॉक के बाद बहुत बड़ा गैप डाउन गैप अप खुला तो हम लोग थोड़ा सा वेट करेंगे। ट्वेल्व, ट्वेल्व थर्टी के बाद हम लोग कोई रिवर्सल प्लान करेंगे। अगर गैप डाउन खुला तो हम लोग सेलिंग के लिए देख सकते हैं। आई होप ये पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गया। एक पॉइंट ध्यान में रखो, ये सारे मेरे प्राइस ऑब्जर्वेशन है तो hundred percent I might be wrong, hundred percent मैं रॉन्ग हो सकता हूँ, तो मेक श्योर कीजिए आप लोग ये सारे एक एक क्वांटिटी के साथ टेस्ट कर सकते हो, क्योंकि एज ए ट्रेडर मैं खुद ट्रेड करता हूँ तो इस तरीके का प्राइस प्लान मेरे पास रेडी रहता है। एक पॉइंट ध्यान में रखो, मेरे पास एक प्लान रेडी है। मार्केट अगर फ्लैट खुलेगा, यहाँ पे ग्रीन कलर कैंडल बनाएगा, कुछ टाइम वेट करेगा ट्वेल्व ओ क्लॉक के बाद, तो अगर मेरे पास कुछ कॉल के साइड शॉर्टिंग पोजीशन होंगे इसको मैं निकालते जाऊंगा, थोड़ा सा at the money in the money या फिर इसके नीचे नीचे मैं पुट शॉर्ट करते जाऊंगा। ये मेरा प्लान है। कल हो सकता है मार्केट के अंदर एक ग्रीन कलर कैंडल बनाए और सेकंड कैंडल एक बड़ा नेगेटिव कैंडल यहाँ पे बना दे, तब मेरा जो प्लान था, जैसे मैंने आप लोगों को एक वीडियो के अंदर बताया था, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स, उसका वीडियो का लिंक आपको एंड स्क्रीन में डाल दूंगा। मेरे चेकलिस्ट के अंदर यहाँ पे मार्केट ग्रीन कलर कैंडल बनाए, एक चेक तो हो गया, लेकिन सेकंड कैंडल फिर नेगेटिव बना दिया, दैट कि बहुत नीचे आ गया। यहाँ पे फिर और एग्रेसिव ट्रेड नहीं कर सकता क्योंकि मार्केट प्लानिंग के हिसाब से या फिर हमारे एनालिसिस के हिसाब से नहीं चल रहा है, तो ये चेकलिस्ट फिर रॉन्ग हो जाएगा, फिर मुझे वेट करना पड़ेगा किस तरीके से प्राइस एक्शन बन रहा है, क्वांटिटी मैं कम कर लूँगा। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। अगर मार्केट प्लानिंग के साथ या एनालिसिस के साथ चल रहा है तो डेफिनेटली आपको भी कॉन्फिडेंस आएगा, आप भी क्वांटिटी ले सकते हो क्योंकि स्टॉप लॉस आपको पता है कहाँ रखना है। अगर आपके हिसाब से मार्केट नहीं चल रहा है, आपको कंफ्यूजन लग रहा है, मेक श्योर कीजिए कि नहीं उस दिन ट्रेडिंग कम कीजिए या फिर क्वांटिटी साइज कम कीजिए। देखिए market is a very beautiful place, कभी भी किसी को हमेशा लॉसेस नहीं होता, यहाँ पे कभी ना कभी किसी को प्रॉफिट होता है, लेकिन वो रैंडम जगह पे होता है। इसके लिए हम लोग एक प्लान बनाते हैं, तो ये प्लान को अगर हम लोग बस एग्जीक्यूट करने का कोशिश करेंगे, irrespective of market movement, definitely कहीं ना कहीं हम लोग को ईजी प्रॉफिट मिलने वाला है। हमेशा एक ध्यान में रखो, आपको एक प्लान बनाना है, बस उसको एग्जीक्यूट करना है, बाकी उसका आउटकम प्रॉफिट हो सकता है, लॉस हो सकता है। लॉस हुआ नेक्स्ट ट्रेड, प्रॉफिट हुआ नेक्स्ट ट्रेड, तो ईच एंड एवरी ट्रेड का आउटकम आपको नेक्स्ट ट्रेड में इफेक्ट नहीं होना चाहिए। It's a psychology. I hope ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। इस तरीके से मैं प्लान करता हूँ, आने वाले टाइम में और डीप हम लोग साइकोलॉजी के ऊपर जाएंगे, जिस तरीके से हम लोग वीडियो बनाते हैं। चलिए भी हम लोग देख लेते हैं कौन से Stocks में आप लोग प्लान कर सकते हो। पहला स्टॉक है टाटा मोटर्स। अगर हम लोग देखेंगे 400 तक का हम लोग का टारगेट था, इसी लेवल के आसपास हम लोग सेलिंग के लिए प्लान कर रहे थे। अभी अगर यहाँ पे देखेंगे एक शार्प पुल बैक हुआ है। मैं कभी भी ये पुल बैक में बहुत बड़ा क्वांटिटी नहीं लेता हूँ, ये आपको पता है, लेकिन ये टाटा मोटर्स से बहुत सारे लोग इसको वॉच करते हैं, बहुत बड़ा मोमेंटम हो चुका है, 300-400% का रिटर्न है, तो यहाँ पे थोड़ा सा पॉजिटिव साइन है, तो यहाँ से हो सकता है कि नहीं 410 से लेकर 420 तक ये मूव कर सकता है। मैं फर्स्ट पुल बैक में क्यों नहीं बाई करता, जनरली यहाँ से एक सेलिंग प्रेशर के बाद डब्लू कैंडल डब्लू साइन बना तभी हमको बाई करना चाहिए। तो अगर इन दिस केस अगर 406 जाता है, दैट मीन्स यहाँ पे हाफ क्वांटिटी में हमको ट्रेड करना चाहिए, बड़े क्वांटिटी हम लोग ले नहीं सकते। 406 या 407 अगर क्रॉस करता है तो हम लोग 2 से 3 रुपए का स्टॉप लॉस डाल के वन इस टू हम लोग टारगेट के लिए प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है बैंक ऑफ बड़ौदा। अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल बना हुआ है, एक मोमेंटम किया, अभी पॉज लिया है, 100 का राउंड लेवल पास में है। अगर कल ये सस्टेन कर जाता है 99 के ऊपर और 100 टच कर जाता है तो एक अच्छा मोमेंटम इसके अंदर भी आ सकता है, बहुत सारे लोगों के रेडार में आ जाएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग स्कैनर चलाते रहते हैं, 100 के ऊपर कब आ जाएगा ये स्टॉक, जब भी आ जाता है तो लोग परचेस करना स्टार्ट करते हैं, तो एक साइकोलॉजी इफेक्ट होता है, तो उसके हिसाब से हम लोग प्लान कर सकते हैं। 1 से 1.5 रुपये का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है वीडीएल। अगर देखेंगे यहाँ पे एक इंक पैटर्न था और उसके बाद यहाँ पे तो ये थोड़ा सा पॉज कैंडल बना है, बहुत एग्रेसिव सेलिंग नहीं आया है, लेकिन पॉज कैंडल बना है। अगर कल ये कंटिन्यू करता है तभी हम लोग इसको सेल करेंगे 369 के नीचे, 2 से 3 रुपये का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है हिंडाल्को। अगर देखेंगे सिमिलर एम पैटर्न में ये अभी भी हॉल्ट कर रहा है, पॉज कर रहा है, बहुत बड़ा नेगेटिव बना नहीं है। अगर ये कंटिन्यू करता है तभी हम लोग ट्रेड करेंगे। एनीथिंग एबव 590 के ऊपर या 91 के ऊपर अगर ओपन हो जाता है फिर हम लोग इसको इग्नोर कर देंगे, लेकिन 587 अगर फ्लैट खुलने के बाद 587 क्रॉस करता है तब हम लोग इसे सेल कर सकते हैं। 3 से 4 रुपये स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा, क्योंकि 560 के आसपास ब्रेकआउट दिया था, 560 से 70 यहाँ पे एक सपोर्ट है, तो एक अच्छा स्पेस है इसके पास, तो हम लोग बस वेट करते हैं, अगर ये क्रॉस करते हैं लेवल तभी हम लोग प्लान कर सकते हैं। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोग को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू।